आप सभी का स्वागत है Atish Electrical Touch पर। आज हम इस video में फ्यूज क्या है और
फ्यूज में कौन कौन सा एलिमेंट होता है?
और fuse कितने प्रकार के होते हैं, आज हम इस video में देखेंगे। आप सभी इस video के अंत तक बने रहिए। पहले हम देखते हैं फ्यूज क्या है। फ्यूज एक ऐसा कंपोनेंट है जो किसी भी विद्युत उपकरण या सर्किट को किसी भी हानि से बचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो एक सेफ्टी डिवाइस है। किसी भी विद्युत उपकरण में ओवरलोड, शॉर्ट सर्किट होने पर या फ्यूज सप्लाई को बंद कर देते हैं या फ्यूज के अंदर से तार ब्रेक हो जाता है, जिससे यह सेफ्टी प्रदान होता है, जिससे यह होने वाली हानि से बचा जा सकता है। ये तो हम देख लिए फ्यूज क्या है। अब हम देखते हैं फ्यूज कंपोनेंट कैसे होते हैं। फ्यूज एक धातु का छोटा सा टुकड़ा है जो सर्किट में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। यदि सर्किट में यदि कोई ओवरलोड, ज़्यादा करंट फ्लो होता है तो फ्यूज पिघल कर सर्किट को ब्रेक कर देता है, इसे फ्यूज कहते हैं। अब हम देखते हैं फ्यूज के अंदर कौन सा वायर होता है, कौन सा कंपोनेंट होता है। फ्यूज के अंदर चांदी, तांबा, एल्युमिनियम होते हैं। चांदी महंगा होने के कारण अधिकतर तांबा और एल्युमिनियम का यूज किया जाता है। फ्यूज में एल्युमिनियम, कॉपर के साथ भी दूसरे धातु का भी मिश्रण किया जाता है, जैसे टीन, सीसा, बिस्तमन धातु को मिलाया जाता है और कभी-कभी कैडमियम धातु भी मिलाया जाता है। फ्यूज का तार का गलनांक और प्रतिरोध दोनों ही कम होता है, जिससे गलनांक सर्किट में तार की तुलना कई गुना कम होता है। अब हम देखते हैं फ्यूज कितने प्रकार के होते हैं। फ्यूज विद्युत उपकरण के अनुसार फ्यूज निम्न प्रकार के होते हैं। फ्यूज का कार्य सभी का समान है, परंतु इसको एम्पियर के हिसाब से सबको अलग-अलग विभाजित किया गया है।
जैसे फर्स्ट है किट कैट फ्यूज, इसे रिवायरेबल फ्यूज भी कहा जाता है। सेकंड है Round Fuse, थर्ड है कटिज फ्यूज, फोर्थ है प्लग फ्यूज और फाइव है HRC fuse. HRC fuse का फुल फॉर्म है हाई रेपुटेशन कैपेसिटी। अब फ्यूज का कुछ एडवांटेज देखते हैं। फ्यूज का एडवांटेज, विद्युत परिपथ में शॉर्ट सर्किट होने पर फ्यूज स्वयं पिघल जाता है, परंतु तार तथा विद्युत उपकरणों में कोई भी हानि नहीं होती है। दोस्तों,
video आपको कैसा लगा लाइक और कमेंट्स करके जरूर बताइए। आपका एक सुझाव हमारे लिए मार्गदर्शक बनता है। यदि हमारा चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें।
आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए video के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।